सब्सक्राइब करें Tech Bros चैनल को और बैल आइकॉन दबाए हमारे लेटेस्ट वीडियो के लिए हलो दोस्तों आप देखरें Tech Bros आज के इस वीडियो में हम Infinix Hot 12 Play इस मोबाइल में फर्सटाइम सीम काड कैसे इंसर्ट करते और आपको फर्स्टाइम सीम काड इसर्ट करने के बाद में क्या-क्या सैटिंग करनी होती है यह देखेंगे दोस्तों आप इस मैदाट का इस्तेमाल करके Infinix Hot 12 Play और Infinix के दूसरे मोबाइल्स को आसानी से First Boot-Up कर सकते हैं तो सबसे पहले हमें इसकी sim tray को open करना है देखे दोस्तों इस mobile में आपको दो sim cards और एक dedicated memory card का slot मिलता है तो मेरे पास मैं यहाँ पे single sim है तो मैं इसे sim tray 1 में install करूँगा अभी आपको यहाँ पे right side में power button दिखा रा है आप इसे press कीजिए देखे दोस्तों अभी आपको यहाँ पे सबसे पहले language select करने के लिए दिखा रहा है तो आप यहाँ पे इसे default language के साथ में next button प्रेस कीजिए देखे दोस्तों अभी आपको यहाँ पे Wi-Fi दिखा रहा है अगर आपके पास में Wi-Fi है तो आप यहाँ पे आपके Wi-Fi का password एंटर कर दीजिए otherwise आप इसे mobile network के साथ में भी setup कर सकते देखे दोस्तों अभी आपको यहाँ पे इसकी battery non removable है यह चीज का instruction दिखाए दे रहा है और अगर आपको आपके mobile को restart करना है तो यहाँ पे मेंशन कर रहा है कि 8 सेकंड के लिए आप power button को hold कीजिए तो आपका mobile restart हो जाएगा तो अभी आप यहाँ पे next button प्रेस कीजिए देखे दोस्तों अभी आपको आपके old mobile में से data copy करने के लिए दिखा रहा है तो अगर आपको आपके old mobile में से data copy करना है तो आप यहाँ पे next button प्रेस कीजिए otherwise आप यहाँ पे इसे don't copy प्रेस करके आगे बढ़ जाईए देखे अभी आपको यहाँ पे आपकी email ID इंटर करने के लिए दिखा रहा है तो यहाँ पे आप जब भी email ID इंटर करेंगे तो आप इस बात का धियान रखिए कि अगर आपको आपके mobile को format या hard reset करना है या अगर आपको mobile कहीं गुम जाता है या loss हो जाता है और आपको आप आपको आपकी यह same Gmail ID और इसका password इंटर करना होगा तो आप यहाँ पे जो भी email ID इंटर करेंगे आप हमेशा याद रखिए यह आपके लिए बहुत ही important होती है अगर आपके पास में इंफिनिक्स की ID है तो आप यहाँ पे आपकी ID password इंटर कर सकते हैं अदर्वाइस आप यहाँ पे इसकी बटन प्रेस करके आगे बढ़ जाए अभी देगे आपको आपका fingerprint और face log यह सारी चीज़े सेट करने के लिए दिखा रहा है तो मैं यहाँ पे म आपको इस तरीखे से आपका fingerprint को एड़ करना है अगर आपके old mobile में से data transfer करना है तो आप यहाँ पे इसे transfer कर सकते या फिर आप यहाँ पे इसकी बटन प्रेस करके आगे बढ़ सकते देखे दोस्तो आपको यहाँ पे किस तरीखे से आपका UI setup करना यह चीज़ दिखा रहा है तो मैं यहाँ पे इसे classic setup करके next बटन प्रेस कर दूँगा तो देखे दोस्तो 5-7 मिनट के बाद में अभी हमारा Infinix Hot 12 Play यह mobile complete setup हो चुका है और अभी यह इस्तिमाल करने के लिए ready है दोस्तो आप इस method से Infinix के दूसरे mobiles को भी आसानी से first boot up और setup कर सकते हैं अगर आपके कोई सावाल है तो comment कीजिए इस वीडियो को like और share कीजिए और झाल